हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो यहाँ पे फ्रेंड्स इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, देखिए यहाँ पे काउंसलिंग प्रक्रिया में जो है बड़ा बदलाव हुआ है अब की बार। जैसे पहले काउंसलिंग होती थी, अब की बार ऐसे काउंसलिंग नहीं होगी। तो आप इस जो वीडियो को जो है ध्यान से देखिए, आपको जब पूरी काउंसलिंग प्रक्रिया मैं आपको बताने वाला हूँ इसमें। देखिए यहाँ पे जो समस्या होगी ऐसे स्टूडेंट को होगी जिनका कि मार्क्स देखिए यहाँ पे बहुत ही कम है या जो है उनकी रैंक बहुत ही ज़्यादा है। और देखिए यहाँ पे जो है ये प्रक्रिया कैसे चेंज हुई है, यहाँ पे जो पंजीकरण होने वाला था या रजिस्ट्रेशन होने वाला था आपका काउंसलिंग के लिए, ये सारी की सारी सीटों पे एक साथ इस पे कराया जाएगा। तो ये जो है प्रक्रिया बदल चुकी है पूरी तरीके से, तो आपको इसमें ध्यान देना है, चाहे आपके अच्छे मार्क्स हो चाहे आपके कम मार्क्स हो, तो आपको जो है बहुत ही ध्यान से इसको देखना है आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया को। इसके बाद देखिए यहाँ पे देखेंगे ये काउंसलिंग प्रक्रिया जो स्टार्ट होने वाली है ये कल को हो जाएगी, यानी कि 6 जून को 6 बजे से स्टार्ट हो जाएगी। यूनिवर्सिटी ने बोला है कि आपको कोई समस्या नहीं होगी काउंसलिंग में, आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन से भी इसको जो है कर सकते हैं। लेकिन ऐसी गलती आप फ्रेंड्स बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि मोबाइल फ़ोन का जो प्रोसेसिंग होता है कुछ अलग होता है, उसमें फ़ॉन्ट वगैरह कुछ अलग होता है, तो आप ऐसी गलती मत करें। किसी भी कैफ़े से जाके आप जो है इस काउंसलिंग पूरी जो प्रक्रिया होगी उसको जो है कंप्लीट कराएं। फ्रेंड्स देखिए आप कैफ़े पे भी जाओगे तो वहाँ पे कैफ़े वाले से अच्छी तरीके से जो है काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी करवानी है। अगर आपकी एक मिस्टेक भी हो जाती है तो आपको हो सकता है कि आपका एडमिशन रुक जाए, तो आपको बहुत ही ध्यान से जो है काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी आपको करानी होगी। इसमें देखिए यहाँ पे जो आज का न्यूज़पेपर है इसमें दिया, देखिए यहाँ पे बीएड की काउंसलिंग के लिए जो है विश्वविद्यालय तैयार, इसमें तो इसमें जो है पूरी तैयारी कर ली गई इसमें। और देखिए ये काउंसलिंग प्रक्रिया कब से स्टार्ट होगी, 6 जून को सुबह 6 बजे से शुरू होगी अभ्यर्थियों के पंजीकरण इसमें। और देखिए यहाँ पे जो ये बदलाव हुआ है, ये बदलाव अभी मैं आपको दिखाऊंगा फ्रेंड्स। यहाँ पे ये क्या देखिए, खास बात यह है कि इस बार काउंसलिंग में अभ्यर्थियों को ज़्यादा झंझट नहीं है। काउंसलिंग के लिए जो है 1 से लेकर 2,12,000 तक रैंक वाले अभ्यर्थी पंजीकरण कराएंगे। यानी कि यहाँ पे जो ये चेंजेस हुआ है ना, ये पहले चरण में जो है इसमें क्या है, 1 से लेके 2,12,000 स्टूडेंट तक जो है काउंसलिंग प्रक्रिया पूरी कराएंगे। पहले क्या होता था, 1 से लेके 15,000 तक जो है पहले चरण में इनको करा दी इनकी काउंसलिंग, इनको मन चाहा जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता था या प्राइवेट कॉलेज। इसके बाद देखिए सेकंड फेज में यहाँ पे क्या होता था, 15,000 से लेके 50,000 तक इस प्रकार से इनको जो है काउंसलिंग कराई जाती थी। लेकिन अब की बार ऐसे नहीं होगी। यहाँ पे दिया है 1 से लेके 2,12,000, यानी कि कंप्लीट जितनी सीटें हैं इसमें सारी सीटों पे एक साथ जो है पंजीकरण कराया जाएगा इसमें।
इसके बाद देखेंगे हम जो है शेड्यूल देखेंगे इसका। इसके बाद यहाँ पे देखिए खास बात यह है कि इस बार जो काउंसलिंग अब जो है काउंसलिंग में अभ्यर्थियों को ज़्यादा झंझट नहीं होगी। काउंसलिंग के लिए एक से लेके जो है दो लाख बारह हज़ार रैंक तक के अभ्यर्थी पंजीकरण कराएंगे, यानी कि सारे के सारे अभ्यर्थी पहले ही चरण में पंजीकरण करा देंगे। इसमें पंजीकरण के दौरान जो है केवल उन्हीं अभ्यर्थियों का को जो है अपनी मार्कशीट की कॉपी अपलोड करनी होगी। देखिए आपको मार्कशीट की जो है कॉपी अपलोड करनी है। देखिए उसमें आपको मार्कशीट कौन सी होगी, ग्रेजुएशन फाइनल ईयर की होगी या फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर फाइनल ईयर की, जो भी इसमें लगेगा वो आप लगा देना। देखिए यहाँ पे जिसका जो है फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आया तो उनकी काउंसलिंग नहीं होगी, उनको जो है पूल काउंसलिंग के माध्यम से जो है उनको मौका दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो है इसमें बताया आगे, जिन्होंने इसी सत्र में जो है जो है ग्रेजुएशन किया है, इसी सत्र में स्नातक किया है या परिस्नातक, यानी कि आपने ग्रेजुएशन किया है या पोस्ट ग्रेजुएशन की परीक्षा दी है, बाकी सभी दस्तावेज आवेदन के समय ही अभ्यर्थी से अपलोड करा लिए गए थे, यानी कि आपसे पहले जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड कराए थे वही आपके चले गए। अब आपको शायद नए अपलोड जो है ना करने पड़े। ये भी क्लियर नहीं किया, ये कर देगा कल तक जो है क्लियर हो जाएगा आपको काउंसलिंग के समय ही आपका। वैसे लग रहा है कि आपका केवल फाइनल ईयर की जो है इसमें फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की इसमें केवल मार्कशीट मांगेगा, वो भी कॉपी के रूप में इसमें देखिए। इसके बाद यहाँ पे स्नातक में जो है जिन अभ्यर्थियों के अंक पचास फीसद से कम है उन्हें परिस्नातक की परीक्षा दी है, वह परिस्नातक का प्रमाण पत्र अपलोड करेंगे। अब देखिए यहाँ पे अगर आपका ग्रेजुएशन में जो है पचास परसेंट मार्क्स नहीं है तो आप जो है यानी कि आप एम ए, एम एस सी या एम कॉम में अगर आपके पचास परसेंट है तो आप उसका अपलोड करिए जिससे कि आपने जो है फॉर्म भरा है। इसके बाद यहाँ पे आगे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट भी होंगे जिनका कि देखिए जो है मार्कशीट यानी कि रिजल्ट आ चुका है, लेकिन उनका जो है आपका हाथ में आपके मार्कशीट नहीं आई, तो आप ऐसा करें नेट वाला निकलवाए उसको जो है हो सकता है कि आप उसको यानी कि आप अटेस्टेड करवा ले प्रिंसिपल से, या आप जो है उसको अपलोड करें, नेट वाला ही चल जाएगा, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। इसके बाद आगे क्या बताइए, इसमें देखिए तीन दिन में लेना होगा प्रवेश, यानी कि आपके पास जो है केवल तीन दिन का समय मिलेगा आपको, उसके अंदर ही आपको एडमिशन लेना होगा। अगर आप नहीं लेते तो आपका जो है ये कैंसिल हो जाएगा रजिस्ट्रेशन नंबर, आप फिर जो है आप एडमिशन नहीं ले पाएंगे। फिर आपके पास ऑप्शन बचेगा प्राइवेट कॉलेज का, जो कि देखिए सीटें कम है तो हो सकता है कि वो भर जाए। इसमें देखिए पंजीकरण के बाद अभ्यर्थी को कॉलेज चॉइस करनी होगी, यानी कि जैसे आपका पहले पंजीकरण होगा छः तारीख को, आपको इसमें भी तीन दिन का समय दिया जाएगा पंजीकरण में, तीन दिन का समय। अब यहाँ पे जो है इसके बाद जो है आप कॉलेज चॉइस करेंगे, इसमें देखिए कॉलेज, इसके बाद कॉलेज चॉइस यानी कि लॉक करनी होगी। रुहेलखंड विश्वविद्यालय को उनकी रैंक के आधार पर कॉलेज आवंटित करेगी। कॉलेज आवंटन के तीन दिन के अंतराल में जो है अभ्यर्थियों को आवंटित रूप में सीट जो है प्रवेश।
पंजीकरण करा देंगे, उसके बाद कॉलेज चॉइस करेंगे, उसके बाद जो है आपको कॉलेज जो है अलाउट हो जाएगा। इसमें भी आपको केवल तीन दिन का समय मिलेगा, आप जो है एडमिशन वहाँ पे आप ले सकते हैं। इसके बाद देखते हैं यहाँ पे जो पहले चरण की जो काउंसलिंग होगी वो कब से कब तक होगी, वो होगी छः से लेके अट्ठारह तक होगी। और जो सेकंड फेज़ की काउंसलिंग होगी ये होगी आपकी पंद्रह से, यानी कि आपका पंद्रह से पंद्रह जून से ये स्टार्ट हो जाएगी। तो इसमें देखिए यहाँ पे दो लाख जो है बारह हज़ार जितनी भी सीटें यहाँ पे सारे स्टूडेंट को जो है यहाँ पे पंजीकरण करा दिया जाएगा। देखिए यहाँ पे दो लाख स्टूडेंट को जो पंजीकरण कराया जाएगा उसमें से लगभग यहाँ पे सत्तर से अस्सी हज़ार जो है वहाँ पे पंजीकरण नहीं हो पाएगा, क्योंकि किसी स्टूडेंट की चॉइस है, किसी की नहीं है, किसी का जो फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आया, कोई सोच रहा है इसमें btc करेगा, उनका अच्छा मार्क्स है। इसके बाद यहाँ पे आगे देखते हैं इसमें पहले चरण की जो है इसमें पहले चरण की काउंसलिंग जो है छः से अट्ठारह जून तक चलेगी। दूसरी काउंसलिंग जो है जो पंजीकरण के पंद्रह जून से शुरू हो जाएगी। इसमें उसी तारीख से दूसरे चरण की काउंसलिंग भी चालू कर दी जाएगी, जो है अट्ठाईस जून तक चलेगी। दो चरणों के बाद रिक्त सीटों पर जो है आठ जुलाई से के आसपास जो है पूल काउंसलिंग की जाएगी। इसमें जिनका की जो है रिजल्ट नहीं आया अभी तक, तब तक आ जाएगा तो उनको यहाँ पे मौका दिया जाएगा। अगर सीटें खाली रहती है तो, अगर सीटें खाली नहीं है तो यहाँ पे पूल काउंसलिंग भी नहीं कराई जाएगी अब की बार भी। देखिए इसके बाद एक जुलाई से जो है सत्र शुरू होगा, काउंसलिंग पूरी कार एक जुलाई से सत्र शुरू हो जाएगा, पंद्रह जुलाई तक पूल काउंसलिंग की जो है समाप्ति हो जाएगी। यानी कि पंद्रह जुलाई को जो है, यानी कि पंद्रह जुलाई तक भी एडमिशन हो सकता है अगर आपका यहाँ पे सीट खाली रह सकती है। कुछ प्राइवेट कॉलेज ऐसे हैं जिनमें की सीटें खाली रह जाती है तो वो पूल काउंसलिंग के माध्यम से एडमिशन देते हैं। इसके बाद यहाँ पे कुछ और प्रक्रिया देख लेते हैं जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट होगी काउंसलिंग के लिए। देखिए छः जून से को जो है काउंसलिंग शुरू होगी। अभ्यर्थी यूपी बीएड 2019 इन पर निर्देश पढ़कर काउंसलिंग के लिए पंजीकरण कराएँगे। इसमें पंजीकरण शुल्क जो है सात सौ पचास रुपये इसमें जो है रखा गया है जो है आपका। इसके बाद पहले चरण की काउंसलिंग के लिए पंजीकरण 9 जून तक ही होंगे, यानी कि आपका जो ये पंजीकरण होगा ये होगा 6 से लेके 9 जून तक आपका। इसके बाद पंजीकरण के समय ही कॉलेज चॉइस यानी कि लॉक करने होंगे। अब देखिए यहाँ पे जब आपका ये पंजीकरण होगा यहीं पे कॉलेज चॉइस करेंगे, पहले ऐसा नहीं होता था, तो अब की बार आपको कॉलेज इसी के साथ साथ चॉइस करनी है। अब देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम होगी जिनका कि बहुत ही अच्छा मार्क्स है वो कैसे कॉलेज चॉइस करे, जिनका कम मार्क्स है एक लाख डेढ़ लाख रैंक आ रही वो कैसे कॉलेज चॉइस करे। यहाँ पे अगर आपका देखिए बहुत ही अच्छा मार्क्स है यानी कि अच्छा मार्क्स है तो आप कैसे करें। आप सबसे पहले आठ से लेके दस गवर्नमेंट कॉलेज आकर आपको पंद्रह गवर्नमेंट कॉलेज भी चॉइस करने पड़े ना यहाँ पे आप कर दीजिए। उसके बाद एक प्राइवेट कॉलेज आप चॉइस कर लीजिए अगर आपका मार्क्स बहुत ही अच्छा है। अगर आपका देखिए मार्क्स अच्छा नहीं है तो आप कैसे करें देखिए, अगर आपका रैंक देखिए लगभग जो है डेढ़ लाख के आसपास है तो आप कैसे कॉलेज चॉइस करें इसमें। आप 10 से 15 प्राइवेट कॉलेज चॉइस करते, 10 से 15 20 तक भी आप कर सकते हैं तो आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए अब की बार जो है प्रॉब्लम होगी, क्यों होगी? तो अब की बार जो है मन चाहा कॉलेज नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? पहले देखिए पंद्रह हज़ार स्टूडेंट की काउंसलिंग एक साथ होती थी तो पंद्रह हज़ार में कॉलेज चॉइस करते थे वो, आराम से उनकी चॉइस का कॉलेज मिल जाता था। अब की बार देखिए दो लाख स्टूडेंट की जो है काउंसलिंग एक साथ होगी, तो अब देखिए यहाँ पे 10 10 15 15 20 20 कॉलेज चॉइस जो है लोग करेंगे, तो वहाँ पे हो सकता है कि आपको लास्ट वाले कॉलेज मिले जो कि आपके इच्छा के अनुसार ना भरे गए हो। इसके बाद देखिए यहाँ पे जो है दो दिन बाद यानी कि 11 जून तक अभ्यर्थी को रैंक के आधार पे उनकी पसंद के आधार पे जो है कॉलेज जो है आवंटित किए जाएँगे। अब देखिए यहाँ पे जो है अगर यहाँ पे ये कॉलेज आपको ये दिया गया है, अगर आप यहाँ पे कॉलेज में एडमिशन नहीं लेते तो देखिए आपका जो है वो फीस जो है वो नहीं कटेगा। अगर देखिए आपके जो है मार्क्स कम है तो आप कैसे करें? देखिए अगर आपके दो लाख से ज़्यादा जो है रैंक है तो आपके लिए मुश्किल हो सकती है। अगर आपकी दो लाख से रैंक कम है तो आपको जो है प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा कहीं ना कहीं, आप ज़्यादा से ज़्यादा कॉलेज चॉइस कर दीजिए। अगर आपकी दो लाख से ज़्यादा है यानी कि बहुत ज़्यादा आ रही है रैंक, तो आपका देखिए इसमें पहले चरण में काउंसलिंग होगी दो लाख स्टूडेंट की, तो इनमें लगभग जो है सत्तर से अस्सी हज़ार स्टूडेंट जो है या नब्बे हज़ार जो है इसमें एडमिशन नहीं ले पाएंगे। किसी कारण से उनकी चॉइस जो है अलग है या btc करनी है, उनका देखिए मार्क्स बहुत ही ज़्यादा है। देखिए 10th में 12th में जो है उनका या ग्रेजुएशन में वहाँ पे 230 परसेंट दो सौ चालीस परसेंट बनना है, तो वो यहाँ पे बीएड में फीस प्राइवेट में दे के क्यों बीएड करेंगे, वो तो अपना गवर्नमेंट कॉलेज लेंगे btc में जाके। तो यहाँ पे जो है बहुत सारी सीटें पहले चरण में खाली रह जाएगी, तब आपको मौका दिया जाएगा। अगर आपके बहुत ही ज़्यादा कम मार्क्स है, आपके नब्बे मार्क्स है या आपके सौ मार्क्स है या आपका सत्तर मार्क्स है, तो आप ऐसा करें किसी भी प्राइवेट कॉलेज में जाके जो अभी बात करें, अपना डॉक्यूमेंट जमा करें। हो सकता है कि आपकी जब पूल काउंसलिंग होगी उसमें कुछ कॉलेज में सीटें खाली रह जाती है, तो आपको वहाँ पे डायरेक्ट जो है एडमिशन दे दिया जाएगा काउंसलिंग करा के पहले से ही आपको। ये मैंने बता दिया। देखिए यहाँ पे आप कितने कॉलेज चॉइस करें, जितना हो सके इतने कॉलेज जो है आप चॉइस कर दीजिए। सबसे पहले गवर्नमेंट कॉलेज चॉइस करें आप आठ दस बारह तेरह, यानी कि यह है कि अपने डिस्ट्रिक्ट के अलावा भी आप जो है कॉलेज चॉइस करते हैं, अदर डिस्ट्रिक्ट में भी आप जो है कॉलेज चॉइस करें, गवर्नमेंट कॉलेज करें या प्राइवेट कॉलेज चॉइस करें। इसके बाद देखिए यहाँ पे जो है एक स्टूडेंट की जो है ये भी प्रॉब्लम हो सकती है, अगर फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आया तो काउंसलिंग तक जो है क्या करना होगा। देखिए अगर नहीं आया है अभी तक तो आपकी काउंसलिंग नहीं होगी। आप ऐसा करें आज ही जाए किसी प्राइवेट कॉलेज में जाके बात करें, आपकी वहाँ पे जब सीटें खाली रहेगी तो पूल काउंसलिंग में आपको एकदम जो है एडमिशन दे दिया जाएगा आपको पूल काउंसलिंग के माध्यम से। ये आपके पास ऑप्शन बचा है।
और एक ऑप्शन आपके पास ये बचा है, अगर आपके यहाँ पे मार्क्स बहुत ही कम है, आपको एडमिशन जो है नहीं मिलता, तो आपका 10th 12th ग्रेजुएशन में मार्क्स बहुत ही अच्छा है, 220 मार्क्स है या आपका 230 है या 240 आपका बन रहा है, तो आप btc करें, वो आपके लिए बेस्ट रहेगा। हो सकता है कि वहाँ पे आपका गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। और देखिए लास्ट सजेशन जो है मेरे सभी फ्रेंड्स को, देखिए जिनका की जो है रैंक आ रहा है 3 लाख के अप्रोक्स आ रहा है, तो आप किसी प्राइवेट कॉलेज में आज ही जाए और बात करें, अगर वहाँ पे सीटें खाली रहेगी तो आपको एडमिशन दे दिया जाएगा। और देखिए बहुत सारे स्टूडेंट गलतियाँ कर सकते हैं काउंसलिंग में, तो आप बहुत ही ध्यान से काउंसलिंग कराएं, ऐसा ना करें जैसे कि आपने फॉर्म भरते समय कराया था, फिंगर की जगह थंब, थंब की जगह फिंगर, या डेट ऑफ बर्थ गलत डाल दी, वहाँ पे माता पिता का नाम गलत डाल दिया, तो ऐसी गलती आप बिल्कुल भी नहीं करना। बिल्कुल अच्छे से काउंसलिंग कराएं, अपने साथ बैठ के कराएं, और ऐसा ना करें कि आप जो जिसने फार्म भरा ही नहीं, काउंसलिंग की ही नहीं, उसी से जाके करा दो, जो कि वहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट करा रहे हैं, तो आप वहाँ से जाके जो है दिशा निर्देश खुद पढ़े, कल को आएगा उसमें, तो अच्छे से आप उसको काउंसलिंग को कराएं, कोई भी मिस्टेक नहीं करना है।